अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel Mama's kitchen. और आज मैं बना रही हूँ Delhi biryani. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत मज़े की और बहुत टेस्टी बनेगी बिरयानी। अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हरा धनिया हस्ब ज़रूरत, दो आलू हैं बस आधा किलो ये, हरी मिर्चें छः से आठ अदद, दो प्याज, जायफल जावित्री है हमारे पास ये, चार छोटी इलायची है, सफ़ेद ज़ीरा वन टीस्पून, काला ज़ीरा वन टीस्पून, काली मिर्चें वन टेबल स्पून, पिसी हुई लाल मिर्चें वन टेबल स्पून, साबुत गरम मसाला हमारे पास ये, नमक डेढ़ टीस्पून, हल्दी क्वार्टर टी स्पून, पिसा हुआ धनिया वन टीस्पून, दही एक पाव हमारे पास ये, लहसुन अदरक वन टीस्पून, एक किलो चिकन है हमारे पास ये, एक किलो चावल है। पहले हम लहसुन अदरक डालेंगे चिकन के अंदर, मैरिनेशन करेंगे पहले इसकी। ये हल्दी डाल दी इसके अंदर लहसुन अदरक के बाद हमने पिसा धनिया डाल दिया, नमक हस्ब ज़रूरत डालिएगा। ढाई सौ ग्राम ढाई सौ ग्राम हमारे पास दही है, फेंट के वो डालेंगे दही। पिसी हुई मिर्ची डाल दी इसके अंदर हमने, साबुत गरम मसाला डाल दिया हमने इसके अंदर, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा, काली मिर्ची डाल देंगे पिसी हुई। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। बहुत मज़े की बनेगी, बग़ैर टमाटरों के बनेगी। ये हमने छोटी इलायची और जायफल जावित्री को पीस लेंगे, इस मैरिनेशन में मिला देंगे इसको। सिंपल और इजी है बहुत, बग़ैर टमाटर के बनेगी, बहुत मज़े की बनेगी, खाने में भी बहुत टेस्टी होगी। आप इस तरीके से बना सकते हैं। टमाटर महंगे तो आप इस तरह दही से भी बिरयानी बना सकते हैं। इसकी हमने मैरिनेशन कर दी है, इसको रख देंगे आधे घंटे के लिए। एक कप ऑयल लेंगे हम, उसमें प्याज फ्राई करेंगे लाइट गोल्डन। प्याज फ्राई करने करेंगे। प्याज फ्राई करने के बाद इसमें हम मैरिनेट की हुई चिकन डाल देंगे। ये हम फ्राई कर रहे हैं प्याज, ये हमारी फ्राई हो गई प्याज। ज़्यादा डार्क कलर नहीं देना, लाइट कलर देंगे हम। ये मैरिनेट की हुई चिकन डाल देंगे इसके अंदर। इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह, थोड़ा सा पानी डालेंगे। जो मसाला लगा हुआ है हमारे बॉल में उसको साफ़ करके थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसके अंदर।
इसको भून लेंगे थोड़ा सा। ये हमने हरी मिर्चें जो थी हमारे पास, हमने उसका पेस्ट बना लिया था, इसमें डाल दिए। अब इसको थोड़ा फ्राई करेंगे चिकन को, फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक देंगे। अब इसको हम ढक देंगे मिक्स करने के बाद। फिर हमारी जब चिकन आधी गल जाएगी तो हम इसके अंदर आलू शामिल कर देंगे। ये चिकन हमारी आधी गल गई है, थोड़ा पानी है इसके अंदर अभी, इसमें हम आलू डाल देंगे ताकि चिकन का पानी भी खुश्क हो जाए और आलू भी गल जाए। इसको चिकन में मिक्स करेंगे और उसको ढक देंगे। पानी खुश्क हो जाएगा, आलू गल जाएंगे। इस, इस इसके बाद हम चावल उबाल लेंगे। एक किलो हमारे पास चावल है। ये पानी खुश्क हो गया इसका, इसको हम भून लेंगे। ये हमारी रेडी हो गई है चिकन। उबले हुए चावल है, पहले हम चावल डालेंगे, फिर इसके ऊपर चिकन डालेंगे। तय लगा रहे हैं हम इसकी। ये मेरे पास बासमती चावल है। ये बकाया चावल डाल दिए हमने इसके ऊपर। क्वार्टर टी स्पून हम जर्दे का रंग ले लेंगे, हाफ टी स्पून हम केवड़ा वाटर ले लेंगे, टू टेबल स्पून हम दूध लेंगे इस पर डालने के लिए। ये बकाया सालन भी हमने इसके ऊपर डाल दिया। अब इसके ऊपर हम येलो कलर डाल देंगे, धनिया पुदीना हरी मिर्ची डाल देंगे दम पे। ये हमारे पास क्वार्टर टी स्पून येलो कलर है। दो टेबल स्पून हम दूध डाल दिया इसके अंदर। हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर डालेंगे। ये केवड़ा वाटर डाल दिया इसके अंदर हमने। इसको चावलों के ऊपर डाल देंगे। एक लेमन जूस है हमारे पास, वो डाल देंगे दूध के ऊपर। ये लेमन जूस है हमारे पास, ये डाल देंगे। अब हरा मसाला डालेंगे इसके ऊपर।
हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें और दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे इसके ऊपर और फिर इसको दम पे रख देंगे दस मिनट के लिए। अब इसको हम ढक देंगे। दस मिनट बाद हमारा दम हो जाएंगे चावल, तो हम इसको निकाल लेंगे। ये बिरयानी हमारी रेडी हो गई है, दम हो गया है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे दम खोलने के बाद। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चावलों का और खिले खिले हैं चावल बिल्कुल हमारे। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। मज़ेदार हमारी Delhi biryani रेडी हो गई है। आप बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की बनेगी, बहुत सिंपल और बहुत टेस्टी बिरयानी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।